namaskar doston, Swagat hai aap sabhi ka aapke apne YouTube channel Sarkari Bharat mein. Doston, is video ke andar Ham discuss karne wale hain GK की एक और इम्पोर्टेंट ट्रिक के बारे में। आपको बता दूं, यहाँ पर हम बात करने वाले हैं किस खेल के अंदर, किस खेल के अंदर, स्पोर्ट के अंदर कितने खिलाड़ी होते हैं, यानी खिलाड़ियों की संख्या का इसमें डिस्कशन करने वाले हैं। दोस्तों, यहाँ से एक नंबर का आपका हर एक एग्ज़ाम में पूछा जाता है, चाहे आप एसएससी की तैयारी कर रहे हो, एसएससी का कोई भी एग्ज़ाम हो, रेलवे का कोई भी एग्ज़ाम हो, या फिर ग्रुप डी एनटीपीसी वाला एग्ज़ाम हो, DRDO MTS का एग्ज़ाम हो, चाहे कोई भी एग्ज़ाम हो, जहाँ जहाँ GK आता है, जिस जिस एग्ज़ाम में GK आता है वहाँ वहाँ इस क्लास से एक क्वेश्चन आपको देखने को हंड्रेड परसेंट देखने को मिलता है। दोस्तों, आप सभी को बता दूं किस खेल में कितने खिलाड़ी हैं उसके बारे में डिस्कस करने वाले हैं। अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, वीडियो को लाइक कीजिएगा और अधिक से अधिक अपने दोस्तों के साथ इस वीडियो को शेयर कीजिएगा। आप सभी को बता दूं, यहाँ पर डेली एक क्लास होती है किसकी, इसी तरीके के एक टॉपिक की, चाहे खिलाड़ी ले लिया जाए, चाहे राइटर ले लिया जाए, कोई भी ले लिया जाए, या फिर एक क्लास होती है यहाँ पर GK की ट्रिक की, यानी कि दो क्लास यहाँ पर ये पक्का है जो डेली होती हैं आपके लिए। तो इन क्लासेस को देखने के लिए आप चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। ओके, चलिए तो स्टार्ट करते हैं समय न गवाते हुए। सबसे पहले देखते हैं हम टेनिस को। टेनिस में कितने खिलाड़ी होते हैं? देखिए, टेनिस में एक खिलाड़ी भी होता है, टेनिस में दो खिलाड़ी भी होते हैं। कितने? टेनिस में एक खिलाड़ी भी होता है और टेनिस में दो खिलाड़ी भी होते हैं। नेक्स्ट है अपना बॉक्सिंग। बॉक्सिंग में कितने खिलाड़ी होते हैं? बॉक्सिंग में दो खिलाड़ी होते हैं। चेस, चेस आपने देखा होगा, जैसे इस तरीके से जो लूडो के टाइप में रखा रहता है, उसमें राजा रानी इस तरीके से जो बने रहते हैं, उसमें दो खिलाड़ी खेलते हैं, आमने सामने दोनों खिलाड़ी बैठ जाते हैं और फिर चेस को खेलते हैं। ओके, तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, नेक्स्ट है अपना वाटर पोलो। वाटर पोलो में कितना खेलते हैं? देखिए, वाटर पोलो, वाटर पोलो में खेलते हैं सात खिलाड़ी। कितने खिलाड़ी खेलते हैं? सात। ऐसे ही फुटसल, फुटसल में कितने खेलते हैं? पाँच खिलाड़ी फुटसल में खेलते हैं। ओके, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है फुटसल वाला, इसमें कितने खेलते हैं? पाँच। नेक्स्ट है अपना क्रिकेट। क्रिकेट में तो सबको पता है। देखिए हॉकी, जो हॉकी है अपना, और हॉकी है और जो क्रिकेट है, इन दोनों के अंदर ही ग्यारह ग्यारह प्लेयर खेलते हैं। ओके, तो ये आपसे पूछे जा सकते हैं। तो क्रिकेट में कितने हुए? ग्यारह। फुटसल में पाँच। क्रिकेट कॉकरेट में कितने खेलते हैं? एक होता है गेम कॉकरेट, कॉकरेट, तो कॉकरेट में कितने खिलाड़ी खेलते हैं? आप सभी को बता दूं, कॉकरेट में तेरह भी खिलाड़ी हो सकते हैं और पंद्रह भी मैक्सिमम हो सकते हैं, यानी कि तेरह या पंद्रह। नेक्स्ट है अपना वॉलीबॉल। वॉलीबॉल में कितने खेलते हैं? वॉलीबॉल में छः खिलाड़ी खेलते हैं। और जो वॉलीबॉल में छः खिलाड़ी होते हैं, इसमें एक सेंटर होता है, फर्स्ट होता है और सेकंड पे खेलता है एक, और एक नेट पे खेलता है, एक नेट का प्लेयर होता है। तो ये काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है नेट वाला, क्योंकि पूछ लेता है कभी-कभी।
तो ये खिलाड़ी वॉलीबॉल में कितने होते हैं? छः। कॉकरेट में होते हैं तेरह या पंद्रह। तो एक बार रिवाइज़ कर देता हूँ मैं। टेनिस में एक या दो, बॉक्सिंग में दो, चेस में दो, वाटर पोलो में सात, फुटसल में पाँच, क्रिकेट में ग्यारह, क्रिकेट में तेरह, कॉकरेट में सॉरी तेरह या पंद्रह, वॉलीबॉल में छः खिलाड़ी खेलते हैं। अब बात करते हैं नेक्स्ट कितने खिलाड़ी खेलते हैं नेक्स्ट गेम में। देखिए कबड्डी में कितने प्लेयर होते हैं? सात सात प्लेयर होते हैं। दोनों अगर पारियों को देखा जाए तो चौदह प्लेयर बनते हैं। यानी कबड्डी में कितने प्लेयर होते हैं? सात सात प्लेयर खेलते हैं, सात प्लेयर होते हैं। नेक्स्ट है हॉकी। अभी बताया था मैंने क्रिकेट और हॉकी के बारे में। क्रिकेट और हॉकी में कितने खिलाड़ी होते हैं? क्रिकेट, हॉकी और जो फुटबॉल होती है, क्रिकेट, हॉकी और फुटबॉल में सब में ग्यारह ग्यारह खिलाड़ी होते हैं तीनों में। तो हॉकी में ग्यारह प्लेयर होते हैं। बेसबॉल में नाइन प्लेयर होते हैं। जो बेसबॉल होती है हाथों से जिसे खेलते हैं वो होती है बेसबॉल। और <clears throat> एक तरीके से हाथों ही हाथों पे जब बॉल को नेट से निकाला जाता है वो बेसबॉल होती है। तो उसमें नौ प्लेयर खेलते हैं। नेट बॉल में सात प्लेयर खेलते हैं। जिम्नास्टिक में आठ प्लेयर खेलते हैं। रग्बी फुटबॉल में पंद्रह, ये काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। पिछली बार भी रेलवे के एग्ज़ाम में पूछा गया, एसएससी के एग्ज़ाम में पूछा गया और पुलिस जो यूपी पुलिस के एग्ज़ाम है इन एग्ज़ाम में भी पूछा गया था। ओके, तो रग्बी फुटबॉल में कितने खेलते हैं? पंद्रह। स्नूकर में कितने खेलते हैं? सिर्फ एक खिलाड़ी खेलता है स्नूकर के अंदर। फुटबॉल के अंदर अभी मैंने आपको बताया ग्यारह प्लेयर खेलते हैं। तो एक बार रिवाइज़ कर देता हूँ। कबड्डी में सात, हॉकी में ग्यारह, बेसबॉल में नौ, नेटबॉल में सात, जिम्नास्टिक में आठ, रग्बी फुटबॉल में पंद्रह, स्नूकर में एक, फुटबॉल में ग्यारह प्लेयर खेलते हैं। नेक्स्ट देखते हैं अपने, नेक्स्ट है अपना बैडमिंटन में एक या दो प्लेयर, दो प्लेयर खेल सकते हैं, एक भी प्लेयर खेल सकता है, दो प्लेयर भी खेल सकते हैं। लूडो में चार प्लेयर खेल सकते हैं मैक्सिमम और मिनिमम दो प्लेयर खेल सकते हैं, मिनिमम दो प्लेयर, मैक्सिमम चार प्लेयर खेल सकते हैं। ओके, पोलो में कितने खिलाड़ी खेलते हैं? पोलो में चार प्लेयर खेलते हैं, चार, चार player, okay, four players. Lawn tennis में एक प्लेयर भी खेल सकता है और दो प्लेयर भी खेल सकते हैं। ओके, इसके बाद चेस की बात की जाए तो चेस के अंदर दो प्लेयर खेलते हैं, खो खो के अंदर भी नौ प्लेयर खेलते हैं और टेबल टेनिस में एक या दो प्लेयर खेलते हैं। तो एक बार रिवाइज़ कर देता हूँ मैं। बैडमिंटन में एक या दो, लूडो में चार, पोलो में चार, लॉन टेनिस में एक या दो, चेस में दो, खो खो में नौ, टेबल टेनिस में एक या दो प्लेयर खेलते हैं। दोस्तों अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और वीडियो को शेयर कीजिएगा अपने दोस्तों के साथ। आप सभी को बता दूं डेली एक क्लास होती है इसी प्रकार के टॉपिक्स की, history, polity, geography, economics, GK के सुपर वन थाउजेंड क्वेश्चन और जनरल साइंस की क्लास भी चल रही है, तो उनका भी आनंद लीजिए। Thank you, thank you for watching this video. जय हिंद, जय भारत।